Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल the speed study में एक बार फिर से स्वागत है। और आप लोग जो है अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। हम लोग जो है अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारी जब भी वीडियो आएगी आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप लाइव देख लेंगे। ठीक, तो जल्दी से एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइव आ जाइए। उसके बाद हम क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हम लोगों का जो टॉपिक है साइंस का, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके होंगे, प्रकाश का अपवर्तन चल रहा है। प्रकाश के अपवर्तन में सबसे पहला टॉपिक हमने पढ़ा था प्रकाश का अपवर्तन क्या है। उसके बाद हमने पढ़ा अपवर्तन का नियम, फिर हमने पढ़ा अपवर्तनांक। अगर आप न देखे हो तो देख लीजिए, साथ साथ नोट्स बनवाते चल रहे हैं हम। तो हमारा दो तीन चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है, तीसरा चैप्टर अब चल रहा है इस समय। तो इसलिए जो है अगर आप पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसको जरूर देख लीजिए और नोट्स जरूर बनाइए। आपको जो है कहीं और नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतनी पर्याप्त नोट्स मैं दे दूंगा कि परीक्षा के टाइम में आप सिर्फ यही पढ़ लीजिएगा, बहुत रहेगा। ठीक, तो चलिए हम आज चर्चा करते हैं। आज जो हमारा अगला टॉपिक रहेगा, देखिए लिखा हूं मैं, अपवर्तनांक का प्रकाश की चाल से संबंध। कल मैंने अपवर्तनांक की परिभाषा बताई थी। तो अपवर्तनांक की परिभाषा में हमने बताया था कि अपवर्तनांक जो होता है वो वह संख्या होती है जो किसी माध्यम में प्रकाश की चाल और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल का मतलब कि रेशियो, मतलब का आ, अंतर बताती है कि कितना गुना है, कितना कम है, कितना अधिक है। तो ये काम बताने का काम प्रकाश के अपवर्तनांक का है। आज हम लोग समझेंगे कि प्रकाश का अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में क्या संबंध होता है। तो सबसे पहले एक छोटा सा फार्मूला लिखूंगा, उसके बाद फिर मैं परिभाषा बताऊंगा। ठीक, तो आप पहले समझिए, प्रकाश का अपवर्तनांक होता है, प्रकाश का या माध्यम का अपवर्तनांक, माध्यम का अपवर्तनांक बराबर, ठीक, माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल ठीक, अर्थात अपवर्तनांक यानी कि n बराबर अपवर्तनांक यानी कि n बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल अर्थात c और माध्यम में प्रकाश की चाल अपान v। तो जो फार्मूला होता है वो आपका n बराबर c अपान v होता है। तो जब इसकी परिभाषा बनेगी तो परिभाषा क्या बनेगी समझिए। हमने क्या कहा कि जो अपवर्तनांक होता है वो बराबर होता है निर्वात में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात। तो परिभाषा अगर आप बनाएंगे तो परिभाषा हो जाएगा कि किसी माध्यम में किसी माध्यम का अपवर्तनांक किसी माध्यम का अपवर्तनांक प्रकाश की चाल या निर्वात में प्रकाश की चाल और निर्वात में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात होता है। तो यानी क्या हुआ कि माध्यम में प्रकाश की चाल और निर्वात निर्वात में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। ठीक, तो परिभाषा आप लोग लिख लीजिए। परिभाषा लिखिए कि प्रकाश का अपवर्तनांक प्रकाश का अपवर्तनांक कामा निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल तथा माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात होता है। ठीक, प्रकाश का अपवर्तनांक निर्वात में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात होता है, यानी कि माध्यम का अपवर्तनांक बराबर निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल, यानी कि n बराबर c अपान v। Formula आप लिख लीजिए। यही है आपका संबंध, कभी परिभाषा नहीं पूछी जाएगी, इसी सूत्र का इस्तेमाल होना है। तो जब हम लोग आंकिक प्रश्न पर पहुंचेंगे तो इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे। ठीक, तो आप लोग अभी परिभाषा लिख लीजिए, क्योंकि नोट्स में अगर भी बीच बीच में सवाल बता दूं तो थोड़ा नोट्स देखने में अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए जो है पहले हम लोग पूरा थ्योरी डिस्कस करेंगे, उसके बाद न्यूमेरिकल। तो चलिए इसको लिख लीजिए। आगे देखते हैं, अगला जो पॉइंट है हमारा, अगला जो पॉइंट है वो है प्रकाश की उत्क्रमणीयता। समझिएगा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता। ठीक, तो प्रकाश की उत्क्रमणीयता का मतलब क्या हुआ समझिएगा आप पहले एक चित्र से।
ये आपका माध्यम एक है, ये आपका माध्यम दो है। तो जब कोई प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह अपने अभिलंब से या तो दूर हट जाएगी या तो अभिलंब के करीब आ जाएगी। अगर माध्यम एक सरल है और माध्यम दो सघन है तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी। ठीक, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हो गया कोण आई और ये हो गया कोण आर. ठीक, तो देखिए होता क्या है, अगर अभी यही प्रकाश और आगे जाए तो यहां से जब जाएगी तो चूंकि माध्यम दो क्या है, सघन है, फिर अगला माध्यम क्या हो जाएगा, माध्यम तीन इसको चाहे कहें और चाहे यही माध्यम एक हो जाएगा आपका, अर्थात सरल माध्यम हो जाएगा, तो अभिलंब से दूर हट जाएगी। ठीक, तो ये हो जाएगा कोण आर और ये हो जाएगा कोण आई। ठीक, चूंकि अब यहां पे कुछ लोग समझ नहीं पा रहे होंगे कि सर जी कोण आर क्यों हो गया। कोण आर इसलिए हुआ क्योंकि ये जो माध्यम दो है ना, माध्यम दो हमारा क्या है, सघन माध्यम है, और सघन माध्यम में अभी देख रहे हैं कोण आर बन रहा है, तो जो कोण यहां बनेगा वही कोण सघन माध्यम में हमेशा बनेगा। ठीक, अगर सघन माध्यम में एक बार कोण हम बना दिए तो वही कोण हर बार बनेगा सघन माध्यम में। उसी तरह अगर विरल माध्यम, जैसे विरल माध्यम में यहाँ आई बनाया था हमने, तो विरल माध्यम में जितनी बार कोण बनेगा वो हमेशा आई ही बनेगा। तो चलिए हम देखते हैं। आप लोग एक चीज याद रखिएगा, अब चूंकि हम ब्लैक बोर्ड पे बना रहे हैं, आप लोग स्केल से बनाएंगे, तो जो ये लाइन है, ये लाइन है, ये लाइन आपकी सीधी रहनी चाहिए। ठीक, तो इसलिए जो है ये हल्का और बड़ा होगा। तो ये चीज है, ऐसे करना है। फिगर पहले आप ऐसे बना लीजिए। अब सुनिए, उत्क्रमणीयता लिखा है, प्रकाश की उत्क्रमणीयता मतलब कि जो प्रकाश के गुण हैं उस पर चर्चा करनी है हम लोगों को। तो चलिए देखते हैं कि आखिर प्रकाश की उत्क्रमणीयता है क्या। तो हमने एक नियम पढ़ा था, स्नेल का नियम। तो स्नेल के नियम में हमने क्या पढ़ा था समझिएगा, जब प्रकाश माध्यम एक से माध्यम दो में जाएगी तब। अब देखिए प्रकाश किरण माध्यम एक से माध्यम दो में जा रही है, यानी कि तब वन एन टू पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा बताइए, sine i upon sine r.
यही होता है। ये हो जाएगा समीकरण एक। ये तो हो गया जब प्रकाश माध्यम एक से माध्यम दो में जा रही है तब। अगर अभी यही प्रकाश माध्यम दो से, अब देखिए माध्यम दो से अगर अभी एक में जाता, अगर अभी अभी कुछ देर के लिए आप इसको मिटा दीजिए, केवल यही समझिए माध्यम एक सरल है और माध्यम दो सघन है। जब प्रकाश किरण एक से दो में आ रही थी तो sine I upon sine R हो गया। अब अगर प्रकाश किरण माध्यम दो से माध्यम एक में जा रही है तो देखिए ये माध्यम दो से जा रही है, अर्थात ये क्या हो गई, ये हो गई आपकी आपतित किरण और ये हो गई आपकी अपवर्तित किरण ना। भाई हमने यही तो बताया है कि जो प्रकाश किरण जाएगी वो आपतित किरण और जो प्रकाश किरण अपवर्तित होगी वो आपकी अपवर्तित किरण। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लिखें कि जब प्रकाश किरण जब प्रकाश किरण माध्यम दो से माध्यम एक में जाएगी, तब अगर प्रकाश किरण माध्यम दो से माध्यम एक में जा रही है तब क्या होगा बताइए। हम लोग जानते हैं कि चूंकि जब एक से दो में जा रही थी तो यहां लिखा वन एन टू, और जब दो से एक में जाएगी तो यहां पर लिखेंगे टू एन वन, ठीक, बराबर। अब देखिए अब ये हो जाएगा आपका साइन are, अभी तक यहां लिखते थे साइन आई, लेकिन अब लिखेंगे आर, चूंकि आपतित किरण और अभिलंब के बीच में जो कोण बनता है उसे आपतन कोण कहते हैं, इसीलिए साइन are अपान ये हो जाएगा साइन आई, समीकरण दो। अब देखिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो को गुणा करने पर, तो अगर हम समीकरण एक और दो का गुणा करेंगे तो one N two into two N one बराबर क्या हो जाएगा, sine I upon sine R into sine R upon sine I. तो यहां से कट जाएगा, बचेगा क्या एक, यानी कि one N two into two N one बराबर एक, या फिर अगर हम वन एन टू कहें तो वन एन टू बराबर one upon two N one. यही है प्रकाश की उत्क्रमणीयता, मतलब कि एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में के सापेक्ष पहले माध्यम के प्रकाश की चाल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या देख रहे हैं हम कि पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम की प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम में प्रकाश की चाल के दोनों में उल्टा संबंध होता है। ठीक, तो यही जो है वो प्रकाश की उत्क्रमणीयता है। तो नीचे अगर लिखना चाहें तो आप लोग लिख लीजिए कि दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम की प्रकाश की चाल पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक, तो ये चीज है हमारा प्रकाश की उत्क्रमणीयता। अगर कहीं समझने में दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट कीजिए, कहीं समझने में दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट कीजिए, मैं देख रहा हूं। तो चलिए आगे चलते हैं। ये था हमारा प्रकाश की उत्क्रमणीयता। समझने में कहीं भी समस्या हो तो तुरंत आप लोग कमेंट कीजिएगा, नोट्स हमारे साथ साथ बनाते चलिए। आगे देखते हैं, अगला जो टॉपिक है हमारा वो है क्रांतिक कोण। अगला टॉपिक हमारा रहेगा क्रांतिक कोण। आप देखिए क्रांतिक कोण के बारे में समझिए। अगर प्रकाश किरण, क्रांतिक कोण को हम निम्न पॉइंट से समझेंगे, ऐसे आप लोग भी करिएगा। क्रांतिक कोण के लिए एक शर्त होनी चाहिए कि पहला माध्यम आपका सघन होना चाहिए और दूसरा माध्यम आपका विरल होना चाहिए। ठीक, यही चीज इसके लिए भी है, पहला माध्यम आपका सघन है और दूसरा माध्यम आपका विरल है, और यही चीज इसके लिए भी है, पहला माध्यम आपका सघन है और दूसरा माध्यम आपका विरल है। देखिए चित्र से आप समझेंगे कि आखिर क्रांतिक कोण है क्या। ठीक, चित्र से आप समझेंगे कि आखिर क्रांतिक कोण है क्या। अब बताइए, हमने कहा कि जब कोई प्रकाश किरण जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है।
ठीक, क्या बताया? जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। ठीक, ये हो गया कोण आई और ये हो गया कोण आर. अच्छा ये बताइए, अगर अभी हमारे पास पिलास होता, क्या होता? पिलास। अगर हम इसको पिलास से दबाते तो ये क्या होता? उठता। मतलब क्या हुआ कि अगर हम इसको हल्का और दबा देते, ये यहां पे था, इसको हमने दबा दिया, जब इसको दबा दिया तो ये जो था ये और ऊपर चला गया, अर्थात जब दबा दिया तो ये यहां पर चला गया, अर्थात ये कोण आई हो गया आपका, ये कोण आर हो गया। हो क्यों रहा है ऐसा भाई? चूंकि हमने पढ़ा है कि जो साइन आई है ना और जो साइन are है, इसका अनुपात जो होता है वो नियत होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम साइन आई का मान बढ़ाएंगे तो इसका मान भी बढ़ाएंगे, अगर इसका मान कम रहेगा तो इसका मान भी कम रहेगा, दोनों में एक फिक्स अनुपात है। इसीलिए जब हम इसको पिलास से दबाएंगे तो ये वाला और उठेगा, फिर इसको दबाएंगे फिर ये और उठेगा, इसको दबाएंगे तो ये और उठेगा, यही चीज होता है। तो जब इसको हमने और हल्का दबा दिया, मतलब इसको हल्का नीचे कर दिया, तो ये हमारा क्या हुआ? उठ गया। इसको अगर भी मैं और नीचे कर दूं, अर्थात अगर मैं इसको और नीचे कर दूं, अगर मैं इसको और नीचे कर दूं तो आपकी प्रकाश किरण सीधा इसी माध्यम में चली जाएगी, अर्थात ये कोण हो गया आई और ये कोण हो गया आर. एक चीज और समझिए, इसी के बाद इसी के बाद समझिए, चार चित्र आप लोगों को बनाना है। एक चीज याद रखिएगा, माध्यम एक आपका सघन है, माध्यम दो विरल है। अब इसके बाद समझिए, अगर मैं इसको और दबा दूं तो ये प्रकाश किरण इसी माध्यम में वापस लौट आएगी। समझिएगा, अगर मैं इसको और दबा दूं तो प्रकाश किरण जो है इसी माध्यम में वापस लौट आएगी। ये हो जाएगा कोण आई, ये हो जाएगा कोण, ये हो जाएगा आपका कोण आर. तो अभी आप इसके बारे में नहीं पढ़ेंगे, अभी आपको इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये चित्र हम अभी इसके आगे वाला जो पॉइंट है वहां पे बताएंगे, लेकिन इतना समझ में आ गया होगा कि अगर हम इसको दबाएंगे तो ये उठता चला जाएगा। ठीक, तो यही आपकी विशेष स्थिति है। यहां पे देखिए, हमने कहा है कि जब कभी ऐसे बने तो जान लीजिए यहाँ पे कोण कितना है, नब्बे अंश, तो ये आर का मान कितना है, नब्बे अंश। ठीक, तो परिभाषा समझिएगा Krantik kon की।
क्रांतिक कोण, ठीक, अभी हमने क्या बताया कि ये आपका ये आपका क्या आपतन कोण है और ये आपका अपवर्तन कोण है। ये आपका दिख रहा है, ठीक दिख रहा है, ये आपका आपतन कोण है और ये आपका अपवर्तन कोण है। तो परिभाषा समझिएगा, सघन माध्यम में बना सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान नब्बे अंश हो। भाई ये अपवर्तन कोण है और ये माध्यम हमारा विरल है और ये हमारा सघन है। तो समझिएगा परिभाषा क्रांतिक कोण की, सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान नब्बे अंश होता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे अंश होता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। इसे सी से प्रदर्शित करते हैं। अर्थात ये जो आई है ना, ये आई अब आपका बन गया सी, क्या बन गया? सी बन गया, अर्थात क्रांतिक कोण बन गया। तो यही है आपका क्रांतिक कोण। इसी को क्या कहते हैं? इसी को कहेंगे क्रांतिक कोण। तो आप वीडियो पुश करिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको तीनों फिगर बना लीजिएगा। तीनों फिगर बनाने के बाद नीचे लिखिएगा परिभाषा। परिभाषा में लिखिएगा कि सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे अंश होता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। इसे सी से प्रदर्शित करते हैं। इतना लिख देना है। यही है आपकी क्रांतिक कोण की परिभाषा। अगर समझने में कहीं समस्या हो तो कमेंट करिए, अगर समझने में कहीं समस्या हो तो कमेंट करिए और इसको बना लीजिए। आगे देखिए, मिटाना नहीं था, चलिए अच्छा मिटा दिए तो कोई बात नहीं। अगला जो टॉपिक हमारा रहेगा वो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब समझिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है। अभी आपने समझ लिया होगा क्रांतिक कोण को, तो हम केवल दो बिंदु बनाएंगे इसमें, दोनों में ही आपको समझ में आ जाएगा। माध्यम एक, माध्यम दो, यहां भी माध्यम एक, माध्यम दो। माध्यम एक आपका सघन है, माध्यम दो आपका विरल है। क्रांतिक कोण की परिभाषा में हमने बताया कि सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे अंश हो, ठीक। क्रांतिक कोण में हमने बताया कि सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण नब्बे अंश हो, क्रांतिक कोण कहलाता है। ये तो हमने बता दिया। फिर हमने बताया, एक चीज बताया कि अगर इसको दबाएंगे हम तो ये इधर उठता चला जाएगा। अगर मैं इसको अभी और दबा दूं, अर्थात इसको मैं क्या कर दूं, जैसा कि उसमें बताया था हमने लास्ट वाला फिगर, इसको अगर मैं और दबा दूं तो ये प्रकाश क्या होगा, इसमें ना जाकर के इसी माध्यम में वापस लौट आएगा। मतलब क्या हुआ कि ये जो आर का मान है आपका, कौन सा मान, अपवर्तन कोण का मान है, ये नब्बे अंश से अधिक हो गया। अपवर्तन कोण का मान क्या हो गया, नब्बे अंश से अधिक हो गया। या फिर या फिर ये आपका आपतन कोण है, ये क्या है, आपतन कोण है, और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाए। तो समझिएगा, जब आपतन कोण का मान, भाई ये सी कब होता, जब यहां नब्बे होता, लेकिन ये नब्बे से बड़ा हो गया, तो ये देखिए यहां पे इतना छोटा है, यहां पे इतना बड़ा हो गया, अर्थात इससे बड़ा हो गया ना। I is greater than C, मतलब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा हो गया। तो जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाएगा तो प्रकाश दूसरे माध्यम में ना जाकर उसी माध्यम में वापस लौट आएगा। प्रकाश की यही घटना जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाती है। तो दोनों फिगर बनाइएगा पहले, उसके बाद नीचे परिभाषा लिखिएगा। परिभाषा में क्या लिखेंगे कि यदि हम यदि हम आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा कर दें, यदि हम आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा कर दें तो प्रकाश दूसरे माध्यम में न जाकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट आता है। यदि हम आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा कर दें तो प्रकाश दूसरे माध्यम में न जाकर उसी माध्यम में वापस लौट आता है।
प्रकाश की इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। प्रकाश की इस घटना को प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। मतलब कि यदि यदि आपतन कोण का मान Krantik kon से अधिक कर दिया जाए तो प्रकाश दूसरे माध्यम में ना जाकर उसी माध्यम में वापस लौट आता है। प्रकाश की इस घटना को प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। ठीक, तो ये चीज था आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिभाषा। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने ये सीखा कि आपतन कोण, अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में क्या संबंध होता है। फिर हमने सीखा प्रकाश की उत्क्रमणीयता, फिर हमने सीखा Krantik kon और फिर हमने सीखा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो अगला जो टॉपिक हमारा रहेगा वो रहेगा Krantik kon. अगला जो टॉपिक हमारा रहेगा क्या रहेगा, देखिए, Krantik kon और और अपवर्तनांक में संबंध। Krantik kon और अपवर्तनांक में संबंध, तो इस पर चर्चा हम कल करेंगे सुबह दस बजे। ठीक, तो कल सुबह दस बजे जरूर उपस्थित होइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग देखें। जहां जहां भी आप हो, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां भी हो, हर जगह आप इसको शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।